नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation. मैं हूं आपके साथ मेरी चौबे। प्यार की कोई परिभाषा नहीं होती, प्यार के लिए लोग कुछ भी कर गुजरते हैं। शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज के लिए ताजमहल बनवा दिया, ये सोच के कि सदा सदा के लिए उनका प्यार अमर हो जाएगा। लोग जब भी ताजमहल जाए तब उनके प्यार को याद करें। ये वाक्य फिर से दोहराया गया है। आपको बता दें कि इक्कीसवीं सदी में भी एक पति ने अपनी पत्नी के लिए ताजमहल बनवाया है। पहले आपको दिखाते हैं मध्य प्रदेश का ये नया ताजमहल। तो चलिए आपको बताते हैं अब इस ताजमहल के बारे में कि आखिर आखिर उस पति ने अपनी पत्नी के लिए ताजमहल क्यों बनवाया। मध्य प्रदेश के बुरहानपुर में एक शख्स ने अपनी पत्नी को ताजमहल की तरह दिखने वाला एक घर बनाकर तोहफे में दिया है। यह असली ताजमहल की तरह ही दिखने वाला चार बेडरूम का घर है। इस घर में चार बेडरूम, एक किचन, एक लाइब्रेरी और एक मेडिटेशन रूम है। घर को बनाने में तीन साल लगे। इस ताजमहल जैसे घर में असली ताजमहल की ही तरह मीनारें भी हैं। घर की फ्लोरिंग राजस्थान के मकराना और फर्नीचर मुंबई के कारीगरों से तैयार करवाया गया है। यही नहीं, घर के अंदर और बाहर इस तरह से लाइटिंग की गई है कि रात के अंधेरे में भी यह घर एकदम असली ताजमहल की तरह चमकता दिखाई देता है। दरअसल बुरहानपुर के रहने वाले आनंद चौकसे को हमेशा इस बात की कसक रहती थी कि दुनिया भर में प्यार की निशानी के तौर पर मशहूर ताजमहल उनके शहर बुरहानपुर में क्यों नहीं है। आपको बता दें कि मुगल इतिहास में इस बात का जिक्र है कि शाहजहां की बेगम मुमताज़ की मौत बुरहानपुर में हुई थी और शाहजहां ने ताजमहल बनवाने के लिए ताप्ती नदी के किनारे को चुना था। हालांकि बाद में आगरा में ताजमहल बनवाया गया। अब अपनी इस कसक को दूर करने के लिए आनंद चौकसे ने अपनी पत्नी को ताजमहल जैसा ही एक घर बनाकर तोहफे में दिया है। ताजमहल जैसा घर बनाने वाले इंजीनियर्स ने बताया कि ताजमहल जैसा घर के निर्माण में कई अड़चने आई। ऐसा इसलिए क्योंकि इसके लिए उन्हें असली ताजमहल का बारीकी से अध्ययन करना पड़ा। ताजमहल जैसे घर में डोम 29 फीट ऊंचा रखा गया है। इसमें एक बड़ा हॉल, दो बेडरूम नीचे और दो बेडरूम ऊपर है, एक किचन है, एक लाइब्रेरी है और एक मेडिटेशन रूम भी इसमें बनाया गया है। घर के अंदर की गई नक्काशी के लिए बंगाल और इंदौर के कलाकारों की मदद ली गई है। इस घर को Indian constructing UltraTech outstanding structure of MP का अवार्ड भी मिल चुका है। तो मध्य प्रदेश में ताजमहल बनवाया गया है। ताजमहल जैसा दिखने वाला बंगला मध्य प्रदेश के एक पति ने अपनी पत्नी को तोहफे में दिया है। मतलब प्यार की इस निशानी को उसने, एक पति ने अपनी पत्नी को फिर से दिया है। ऐसी खबरों में बनी रहने के लिए देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।